दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब कोई आप ट्रेन टिकट बुक करते हैं और आपको किसी कारणवश उस डेट पर यात्रा नहीं करनी रहती है तो आप उस टिकट को कैंसिल कर देते हैं और अगले डेट के लिए एक नई टिकट फिर से बुक करते हैं। लेकिन मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने टिकट की डेट को आगे बढ़ा सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ तक कि उसका जो टेबल का क्लास है, जैसे स्लीपर है कि थर्ड एसी है, ये भी आप चेंज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए आज के वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं कि कैसे आप अपने टिकट की डेट को और टेबल का जो क्लास है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul और आप देख रहे हैं RAIL JOURNEY WITH RAHUL। दोस्तों, आपको अपने टिकट की डेट को चेंज करवाने के लिए अपने किसी नज़दीकी रेलवे स्टेशन के रिजर्वेशन काउंटर पर जाना होगा और वहां पर आपको अपने टिकट के साथ-साथ एक एप्लीकेशन देना होगा और जिसमें आपको लिखना होगा कि आप अपने टिकट की डेट को और अगर उसके टेबल के क्लास भी वो भी आप चेंज करवाना चाहते हैं तो वो भी आपको उसमें लिखना होगा और उसके साथ वहाँ पर टिकट कलेक्टर के पास आपको देना होगा। तो फिर आपकी जो टिकट की डेट है और जो ट्रेवल का जो क्लास है, जैसे कि स्लीपर में है तो थर्ड एसी में, थर्ड एसी है तो अगर सेकंड एसी में कराना चाहते हैं तो वो भी वहाँ पर वो आपको चेंज करके दे देंगे। लेकिन दोस्तों, ये सुविधा जो है केवल टिकट काउंटर से बुकिंग किए गए टिकट पर ही अवेलेबल है। अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुक किया है तो उस पर जो है ये सुविधा आपको नहीं मिलने वाली है। और टिकट में डेट चेंज करवाने का जो सारा प्रोसेस है, इसको आपको उस ट्रेन डिपार्चर के 48 घंटे पहले करना होगा। और दोस्तों, आपको बता दें कि ये सुविधा कंफर्म, आरएसी और वेटिंग सभी टिकट वालों के लिए है। आपका किसी भी प्रकार का टिकट है तो उसमें आपको डेट वगैरह और जो टेबल का क्लास है वो भी चेंज हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, आप अपना अगर बोर्डिंग स्टेशन भी चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज हो जाएगा। और अगर आप ट्रेवल का क्लास जो है वो चेंज करते हैं, जैसे कि स्लीपर में टिकट है आप थर्ड एसी में कराना चाहते हैं तो उसके जो फेयर का डिफरेंस है वो वहाँ आपको देना पड़ेगा। और जो ये इस प्रकार की सर्विस है डेट और टेबल की क्लास और बोर्डिंग स्टेशन चेंज करने की, इसके लिए हो सकता है आपको वहाँ से कुछ शुल्क लिया जाए। प्रेजेंट टाइम में क्या शुल्क चल रहा है इसके बारे में तो मुझे पता नहीं है, लेकिन हो सकता है कुछ चार्ज जो है आपसे वहाँ पर लिया जाए। और अगर आप टेबल के क्लास में अपग्रेड करते हैं किसी छोटे क्लास से बड़े क्लास में, तो उसका जो फेयर है वो आपसे लिया जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी। और अभी भी अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद and God bless you all.